नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है ललित मौर्य और स्वागत है आपका smartfarming चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mirch ki nursery के बारे में। mirch ki nursery kaise kar सकते हैं और इसकी नर्सरी करने के लिए इसमें कौन-कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए और क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, mirch ki nursery करने के लिए सबसे पहले इसमें गोबर खाद या कंपोस्ट खाद को डाला जाता है और इसके बाद इसकी जुताई गुड़ाई की जाती है। और जुताई गुड़ाई करने के बाद इसमें पाटा लगाकर मिट्टी को बराबर कर लिया जाता है और छोटी-छोटी क्यारियाँ बनाई जाती हैं और इसकी चौड़ाई लगभग ढाई से तीन फीट रखी जाती है, जिससे इसमें होने वाले खरपतवार की निराई की जा सके। और इस प्रकार क्यारियाँ बनाने के बाद इसमें एक छोटी लकड़ी के सहायता से लाइन बनाया जाता है और हाथ से एक-एक बीज की बुआई की जाती है। और बीज बोने के बाद हाथ से मिट्टी को बराबर किया जाता है और मिट्टी बराबर करने के बाद इसमें पर्याप्त नमी बनाए रखने के लिए स्प्रे के माध्यम से इसमें पानी का छिड़काव किया जाता है। और जब पर्याप्त नमी उपलब्ध हो जाती है तब इसमें इस पर काली पॉलीथीन या टाट के बोरे से ढक दिया जाता है और एक सप्ताह बाद इसमें अंकुरण होने लगता है। और जब पौधा मिट्टी के ऊपर निकलने लगता है तो इसके ऊपर से पॉलीथीन या बोरे को हटा दिया जाता है और फिर से इसमें नमी बनाए रखने के लिए पानी का स्प्रे करते हैं। और इसके बीच-बीच में एक अच्छे फंगिसाइड का प्रयोग किया जाता है, जिससे पौधे मरने से बचाया जा सके। और जब तक पौधा बड़ा ना हो जाए तब तक इसमें सिंचाई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सिंचाई करने से पौधे और अधिक मरने लगते हैं। दोस्तों, इस प्रकार इन सभी सावधानियों को रखकर नर्सरी करने से आपके पौधे का जर्मिनेशन अच्छा होगा और नर्सरी बढ़िया से उगेगी। धन्यवाद।